हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आई होप सारे के सारे लोग बहुत ही शानदार, जानदार, जबरदस्त होंगे। तो मैं आप सभी को बता देता हूं, रेलवे बोर्ड यानी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से एक बहुत ही शानदार, जानदार सा नोटिस आया था, जिसमें बात की गई है किसकी, रिक्रूटमेंट ऑफ सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल, किसमें आरपीएफ, आरपीएसएफ। आरपीएफ का ही नाम चेंज हो गया था आरपीएसएफ। इसमें जब बात की गई है तो मैं बता दूं किसकी बात की गई है, आरपीएफ कांस्टेबल, कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की। एसआई और कांस्टेबल दोनों की वैकेंसी है, एसआई और कांस्टेबल दोनों की वैकेंसी है। इसमें सर किसकी वैकेंसी है? सर एसआई और कांस्टेबल दोनों की वैकेंसी है, एसआई और कांस्टेबल दोनों की वैकेंसी की बात की गई है। सर इसमें और क्या क्या बात की गई है कि प्रोसेस क्या रहने वाला है, रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस रहने वाला है, फेज वन में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आप सभी स्टूडेंट का। फेज टू फिर क्या होगा, physical efficiency test, physical measurement test, ये दोनों फेज टू में आपको पास करने होंगे। जैसे ही आपका फेज वन क्लियर हो जाएगा देन उसके बाद फेज टू होगा। जैसे ही आपका फेज टू भी क्वालिफाई हो जाएगा तो फिर फेज थर्ड में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, देन उसके बाद मेडिकल हो जाएगा और उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा। क्या क्या एलिजिबिलिटी इसकी रहने वाली है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कैंडिडेट की एलिजिबिलिटी। तो अगर सब इंस्पेक्टर की जो व्यक्ति, सब इंस्पेक्टर के जो स्टूडेंट देखना चाहते हैं तो उनके लिए मिनिमम एज 20 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 25 साल होनी चाहिए। अगर कोई भी स्टूडेंट कांस्टेबल की वैकेंसी देखना चाहता है तो उसके लिए मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 25 साल होनी चाहिए। सर इसके लिए क्या होना चाहिए, सब इंस्पेक्टर के लिए आपको ग्रेजुएट करनी होनी चाहिए, ग्रेजुएट की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। देन अगर आप कांस्टेबल का एग्जाम अगर डालते हो तो उसके लिए केवल और केवल टेंथ पास अगर आपके पास है तो आप उस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। क्लियर है सभी स्टूडेंट को? देन इसके बाद हम देखते हैं फिजिकल मेजरमेंट में आपका क्या चाहिए। भाई अगर मैं बात करूं अनरिजर्व्ड और ओबीसी से अगर कोई भी स्टूडेंट है तो उनके लिए मेल की जो हाइट रहेगी वो कितनी रहेगी सर, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। देन फीमेल के लिए कितनी रहेगी, वन फाइव सेवन, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। देन अगर मैं एससी और एसटी की बात करता हूं तो इनके लिए 160 मेल के लिए और एक सौ बावन किसके लिए सर, फीमेल के लिए। सर ये गोरखा वगैरह होते हैं, ठीक है ना, तो इनके लिए केवल और केवल एक सौ तिरसठ रहती है, एक सौ तिरसठ रहती है। क्लियर है? अदर मतलब स्पेसिफिक होंगे कुछ, जैसे गोरखा, सही है ना, मराठा वगैरह, इनके लिए क्या रहनी रहती है सर हाइट एक सौ तिरसठ। फीमेल के लिए इनमें कितनी रहती है सर, एक सौ पचपन।
अगर मैं बात करूं चेस्ट की तो मैं यहां बात करता हूं तो 80 से पिचासी चाहिए भैया चेस्ट। Then इसके बाद मैं बात करूं एस सी एस टी के लिए 76.2 से 81.2 चाहिए। ये होता है फुलाव, जैसे कहते हैं ना कि 80 सेंटीमीटर अगर किसी की चेस्ट है तो फुलाव के साथ कितनी हो जानी चाहिए सर, सर फुलाव के साथ पिचासी सेंटीमीटर हो जानी चाहिए। तो ये यहाँ पे बात की गई है। क्लियर है सभी स्टूडेंट को? Then जब हम आगे बढ़ते हैं तो उसने बताया है phase one computer based test होने वाला है आपका। यहाँ पे लिखा है कि कम से कम 35% चाहिए भाई। ये किसके लिए चाहिए? 30% मार्क एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए, लेकिन अदर भी हैं, जैसे मैं बात करूं अनरिजर्व्ड हैं यानी जनरल कैटेगरी से बिलोंग जो करते हैं उनके लिए 35% मार्क्स चाहिए ही चाहिए। अगर मैं बात करूं सिलेबस का जो पैटर्न रहने वाला है वो बहुत ही शानदार से रहने वाला है। टाइम सर दोनों के लिए सेम रहता है, नब्बे नब्बे मिनट, यानी कि सर डेढ़ घंटा डेढ़ घंटा आपको मिलने वाला है। सब इंस्पेक्टर के लिए भी टाइम नब्बे मिनट है, कांस्टेबल के एग्जाम के लिए भी नब्बे मिनट है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं सर? नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं सर? नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 हैं। चाहे कांस्टेबल की बात करें चाहे सब इंस्पेक्टर की बात करें। अगर मैं बात करूं GK GS का पोर्शन 50 क्वेश्चन का रहने वाला है, अर्थमेटिक 35 का रहने वाला है, रीजनिंग भी दोनों में 35-35 की रहने वाली है। एक खुशखबरी आपके लिए यह है कि एडवांस मैथ नहीं है, केवल और केवल अर्थमेटिकल है, ठीक है ना, अर्थमेटिक मैथ है, अर्थमेटिकल मैथ है। General intelligence and reasoning, reasoning की बात करेंगे तो 35 नंबर की रीजनिंग है, 35 नंबर का अर्थमेटिक, अर्थमेटिक है। Then उसके बाद मैं बात करूं GK GS की 50-50 नंबर की है। क्लियर है? टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं सर? 120 हैं। सर टाइम दोनों के लिए कितना कितना है सर? नब्बे नब्बे मिनट है। क्लियर है? फेज सेकंड की बात करेंगे, physical efficiency test and physical measurement test, सही है ना, पीएमटी। तो आप भाई देखो सब इंस्पेक्टर के लिए 1600 मीटर 6 मिनट 30 सेकंड में चाहिए, लेकिन कांस्टेबल के लिए कितनी चाहिए सर? 5 मिनट 45 सेकंड में चाहिए। अगर मैं बात करूं सब इंस्पेक्टर के लिए फीमेल के लिए 800 मीटर 4 मिनट में चाहिए, कांस्टेबल के लिए फीमेल के लिए 3 मिनट 40 सेकंड में 800 मीटर की दौड़ चाहिए ही चाहिए। सर मैं लॉन्ग जंप की बात करूंगा तो सब इंस्पेक्टर के लिए सर 12 फीट चाहिए और भैया सब इंस्पेक्टर में फीमेल के लिए 9 फीट चाहिए। कांस्टेबल में चाहिए भैया 14 फीट और फीमेल कांस्टेबल के लिए चाहिए सर 9 फीट। अगर मैं हाई जंप की बात करूंगा सर ये कितना चाहिए? 3 फीट 9 इंच चाहिए। किसके लिए? सब इंस्पेक्टर के लिए। Then अगर मैं बात करूं सब इंस्पेक्टर फीमेल के लिए कितना चाहिए सर? 3 फीट।
कांस्टेबल की मैं बात करूँगा मेल की तो चार फीट और कांस्टेबल में फीमेल की बात करूँगा तो तीन फीट हाई जंप चाहिए ही चाहिए। क्लियर है? आगे हम बढ़ते हैं तो फ़ेज़ थर्ड में क्या आता है? सर फ़ेज़ थर्ड में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आता है। अब मैं आपको एक बात और बताऊँ, आरपीएफ कांस्टेबल, rpf_si में आप सभी को एक बहुत ही शानदार सी इंफॉर्मेशन मैं देता हूँ कि अगर आप सब इंस्पेक्टर से लगते हो तो बयालीस सौ ग्रेड पे आपको मिलेगा, लगभग साठ पैंसठ हजार रुपए से आपकी शुरुआत होगी। अगर मैं बात करूँ कांस्टेबल की तो लगभग पैंतीस से चालीस हजार रुपए के अप्रोक्स आपकी शुरुआत होगी सैलरी की मैं बात करूँ। आपको एक बेनिफिट और मिलता है कि ये जो आरपीएफ कांस्टेबल है ना, आरपीएफ क्या रेलवे के जितने भी पैटर्न हैं, चाहे मैं बात करूँ रेलवे में टीटी वगैरह और ये जो गुड्स गार्ड वगैरह या कांस्टेबल या एसआई, जितने भी रेलवे के डिपार्टमेंट होते हैं उन सब में दिवाली का बोनस मिलता है। तो मैं ये कह सकता हूँ बारह महीने की सैलरी में ये तेरह महीने की सैलरी आप सभी को मिलती है। अब ये क्या क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप सभी को चाहिए भैया, ये सर्टिफिकेट चाहिए टेंथ के, ट्वेल्थ के, ग्रेजुएशन वगैरह के, आप इस जगह के निवासी हैं, वो सारे डॉक्यूमेंट आपको चाहिए ही चाहिए। कैसी लगी आप सभी को ये इंफॉर्मेशन? मिलते हैं आरपीएफ के बैच को लेकर। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।